हेलो डियर स्टुडेंट्स कैसे हैं आप तो आज अपन ठो सवस्ता के लेक्चर शिक्स लेके आए हैं जीने से केडमी अलवर पर तो आज बात क्या रहेंगे अपन आज एकी देखो पिछले वीडियो लेक्चर में ए और आर के बीच के रिलेशन सीखा था कि यह क्या है हमारा कोर की लंबाई कोर या किनारा एक ही बात है कोर या किनारा इसकी लंबाई कोर की लंबाई किनारी की लंबाई हैं अए समझे हो ठीक है और हार क्या है पर माद्व की त्रिजा या गोले की ट्रिजा एक कश्टी्ब क में यह रखा होगा है जह पर माध्व उसकी त्रिज यह दोगते इन दोनों के बीच्म रिलेशन देखए था रिश्ट की बात करें एपसीची फलक के इंद्रित गैनिये के कोश्टी का काय के इंद्रित गैनिये को पुश्टी का को तीनों के लिए अब आपको A और R के इसके रिलेशन बताए था set a equal to 2 R होता है स्रेल जहनिएक तोस्टिकह में में able to क्या होता है 4r upon root 2 होता है दो परमाणों के distance d это же平ी होती है ऑपन रूट तो होती है क्लियर है बी सी सी में एक क्षोर आर अपन रूट 3 होता है तो ये सब बात अपन करने की थी दो पर्मानों की बीश्टी दिस्टेंस निकाल लो ठीक है यह सब से का दिया था है आपको आज अपन एक्चुल्य में डिस्टेस करने वाले हैं दूसरा टॉपिक यह और आर की बीश्ट के रिदेशन हो गये ठीक है आज हमारा जो टॉपी के वो है कि संकुलन डक्षता क्या होती है संकुलन डक्षता क्या होती है और संकुलन अंश क्या होता है ठीक है संकुलन अंश वे संकुलन डक्षता तो यह हड़िंग लगा लेते हैं अपन संकुलन अंश वे संकुलन डक्षता इंगलिस में इसको बोलते है पलत समझे कि एफ एफ एक्राक्िन पलत स्व闹ता जयुआ अच्छा यह संक्यूलन देच्चता क्या होती है बैई सीधी से बात यहां पर यह है हम जब परमाणूं को विवस्तित करते हैं ज़रा एक मैं आपको चीज बता की दिखाता हूं एक चीज करकी दिखाता हूं मैंने क्या हुआ ठोस में इन परमाणूं को लगाना शुरू किया एक मैंने ऐसे लाइन बना दी ठोस मैंने परमाणूं को लाजाना शुरू किया इस तरह से मैंने लाइन बना दी एक तीसरी लाइन मैंने बना दी इस तरह से दूसरी लाइन बना दी मैंने परमाणूं को एक तीसरी लाइन मैंने बना दी तो आप इस रित्तान के बारे में सोचो इसे क्या बोलते हैं अब रित्तान या चेद्र ठीक है अच्छा एक तो ये विवस्ता है एक दूसरी विवस्ता और है इस पर विचार करते हैं परमाणूं को पहले ऐसे लगा है उसके बाद मैंने क्या किया अगली जो लाइन थी देखो ये पंक्ति ए हो गई ये भी ए ये भी एक जैसे पंक्ति परमाणूं ने ॐस फोकमति देखो परमाणूं को इस रस को विवस्ते हो सकती है कि ये हम परमाणूं को इस फूर्ब ऑते的 जैसे लटड़ लो आप लटड़ और ऐसे रोक्व पहले इस तरह रख पुरिंड दूसरी लेयर लगा दो इसके साइड में लगा दो कि यह दूसरे तरीकों वो सकता है कि जो पहली लाईंवें उनके बीच में जोड़ जड़े है इनको क्या बोलते हैं जड़े जड़ों में लगा दोबना मट यह आवनमक्त आवनमक्त यह जड़ों ईन्मन में भरदो फिर तीसुंजования दो पहले की तरे आरा समझने, इस तरह से सेट करो, फिर इनके गड़ों में भर दो आज लिए, तो इस तरह हम परमाणों के विवस्ते कर सकते हैं, अब ज़र एक चीज मुझे देख के बताओ यहां पर, यहां यह इसको A-Line बोलता हूं, इसको B, इसको A, इसको B, क्योंकि यह अलग तरीके का पैटर्न, गड़ों में परमाणों गये हैं, जब नीचे नहीं गये, फिर A तरीके जब पैटर्न आजए, फिर B तरीके का तरीके, अब ज़र मुझे इक बात बताओ यहां पर, रिक्तिस्तान तो यहां भी बचा है, देख, है रिक्तिस्तान, यह चिद्र यहां भी बचा है ठीक है, और रिक्तिस्तान यह चिद्र यहां भी बचा, यहां जो रिक्तिस्तान यह चिद्र बचा हुआ है, इसको पर बोलते हैं, वर्गाकार, रिक्तिस्तान है, चार एटम इसको गेरे हुए, और यहां त्रिभुजी है, तीन एटम गेरे हुए, तो एक बात बताओ मेरे पैक करना सुरूए किया, ख्लेर है नहीं है, तो यहां रिक्तिस्तान ज्यादा बच गया, और यहां पैक करा तो यहां अपने अच्छे से पैक कर गया, मतल़ जो हमारे पास अवलेबल स्पेस था, वो ज्यादा भर गया, हमने यूज लिया, यानि हम कह सकते हैं, उपलब्द इस्तान की, अगर अपन बात के हैं, या जो उपलब्द इस्तान था, उपलब्द इस्तान को मैक्सिमम नहीं भर पाए, नहीं भर पाए, तो इससे क्या हुआ, रिक्तिस्तान ज्यादा रहे गया, रिक्तिस्तान ज्यादा रहे गया, ठीक है, और यहां क्या होगा, उपलब् इस थान को भर पाए यहां पर अपने कोसिस किये को मैकसीमम भरा तो यहां क्या लिख सकते हैं? रिटिस्तान क्या होगा? कम? कम रहे गए इतना समझाती है अपने को गहान इतनी चाहिए इतनी चीज़ क्लियर होगी है अच्छा अब एक बात बताओ मेरको यहां रिक्तिस्तान बहुत ज़्यादा रहे गए है वहां रिक्तिस्तान बहुत कम रहे गए ठीक है तो संकुलन डक्षता या संकुलन अंश कहां ज़्यादा है संकुलन अंश कहां ज़्यादा होता है कि कितना पैक हुआ और कितना बचा यहां पैक कम हुआ है बच गया जादा यह हमने बहुत सा खालिस्तान चोड़ दिये हमारे रखने की विवस्ता में गड़बड थी तो संकुलन अंश्य संकुलन दक्षता का मतलब क्या होता है कि क्रिश्टल जालक में परमाणूओं को विवस्तित करने पर परमाणू एक दूसरे के इस तरह से पास आ जाते हैं कि उनके बीच में रित्तिस्तान कम से कम बचे इससे क्या बोलते हैं संकुलन अंश ठीक है परमाणू एक दूसरे के पास इस तरह रखे होते हैं इस तरह रखे होते हैं कि उनके मद्ध है कि उनके मद्ध है रित्तिस्तान कम से कम बचे रित्तिस्तान कम से कम शेश रहे कम से कम शेश रहे ठीक है परमाणू एक दूसरे के पास इस तरह रखे होते हैं कि उनके मद्ध रित्तिस्तान कम से कम शेश रहे इसे संकूलन अंश द्वारा दर्शाय जाता है एक चीज और संकूलन दख्षता क्या होती है जब संकूलन अंश को हम प्रतिशत में व्यक्ति करते है तुछ संकूलन दख्षता करते है जब संकूलन अंश को संकूलन अंश हमेशा एक या एक से कम है एक से कम ही आएगा, एक तो आई नहीं सकता, एक से कम, अंश मतलब fraction, fraction एक से कम ही आता है, जब संकुलन अंश को प्रतिषत में दर्शाय आजाए, प्रतिषत में दर्शाय तो इससे क्या कहते है, संकुलन दक्षता, ये अंतरवत दोनों, वो भी उसी चीज को बता रही है कि पर माणू एक दूसरे के पास कितने क्लोज है कितने दूर है जर शाय है तो इससे संकुलन दक्षता कहते है ठीक है इसको मैं विवस्ता ए बोल दू और इसको विवस्ता बी बोल दू तो हम कहेंगे फिर विवस्ता ए विवस्ता ए में संक्फता की बात ही प्रतिशत में लिखा जाते हैं संग्फूलन दक्षता संग्फम्न अंश 0.52 तो संख्फम्न Eld future 22% še समझे नो ऑन कहा निस है 100 से measuring किर देते हैं एकर संग्फम्न नंश को दुद दख्षता बन जाती है तो इस संधू अट-लिक स्धता A में संकुलन अंश या संकुलन दक्षता B से कम है समझे B में ज़्यादा है हमने B में अलग तरीके से रखा हमने दिमाख लगाया और परमाणू की इस तरह रखा कि विवस्त जो रिक्तिस्तान है वो कम से कम भच क्लियर है रहा है एक दूँ ठीक है अब बात आती है कि इसका फॉर्मूला क्या है मतलब हम संकुलन अंश या संकुलन दक्षता का फॉर्मूला क्या होता है तो ज़रा समझे लो पसॉर्मूला भी संकुलन अंश का फॉर्मूला इसको बोलते है पी एफ पेकिंग फ्रेक्ष बराबर ज़र समझो जो हमारी एकक कोष्टी का है उसमें अपन गणना करेंगे जो तीन प्रकार की एकक कोष्टी का है पढ़ा रहा हूं मैं सब्सक्राइब कोषटी करना भी आपने कोष्टी साया और लंबाई बराबर छाड़ा ऊचाई क्रिस्टल पेरेमिटर ते plugging लंबाई चौड़ाई उचाई बराबर तो कोर की लंबाई कोर की लंबाई ए है चोड़ाई बी है रूचाई सी है तो तीनों को ए इमान लो कि यू बराबर है तो ए क्यूब हो जाएगा आयतन गन का तो इस गन का आयतन भी AQ — इसका भी आयतन भी AQ, इसका भी AQ it is पुल आयतन इन तेनों एका कोश्टिकाक, उम्पोरी एका कोश्टिका की पड़ी अब टाली पड़ी अब कंव इसमें रखना है भी तो आफ रखिवगे होने consortium में इसमें चाहर सिम न्यूंदान की होते हैं 20C से में दो कंड रखी होते हैं खुद से सोच के बताओ किस्शल से ज störग है जादा यूज कोन लेगी एp-see चार कंड रखी और चार कंडों का अधन क्या होगा एक कंड से चार कुना होगा लियर नहीं है तो उप्लब्द आयतन के सबसे ज्यादा इससा कौन कवर करेगी एp-see तो यह संक्रियन्ड देख्ष्टा ज्यादा है फील आ रहे है ठीक है बी पूरा उप्यों के लेगे एक बहुत ही कम पड़े एक बीच का उड़ा वाली कहान है तो इसका फॉर्मुला सीधे सीधे देख लेते हैं सरे जंद इसे लल चाओ में तो मैं फॉर्मुला बता दो भी सीधी सी बात है फॉर्मुला मैंने आपको सिखा दिया कैसे बने इसका कोश्टी का में कणों द्वारा घेरा जया आयता है कणों द्वारा घेरा जया आयता है एक कोश्टी का में कण कितना आयता है बता एक कोश्टी का कुल आयता है एक कोश्टी का कुल आयता है ये तो हो गया हमारा पी एफ का फॉर्मौ अब इसी फॉर्मुले को दूर सो से गुणा कर दूत हो जाएगा पी पी संकुलन दक्षता क्या हो जाएगा संकुलन दक्षता क्लियर है अब इसको कल्कुलेट कैसे करेंगी अरे एक कोश्ट कामिक करने कितना आयतन गेर रहें वो देख लो ठीकर भाई इसकी वैलू जो उप होती है बी से से में जैड़ की वैलू दो एप सीसी में जैड़ की वैलू तीन सोरी चार अगर आपको नहीं पता जैड़ की वैलू कैसे निकालते हैं तो पिछला वीडियो लेक्षर जाके देखें कंटिन्यूस देखना है और पढ़ेगा तभी अच्छ इसक्लियर होगा ए पीसी से में यह दो करनों द्वारा गेरा जाया तन रखें और एपसी से में चार करनों द्वारा गेरा जाया तन रखें चार करने सबसे जादा आयतन गेरें तो संक्लियर रहा है नियों चोरह बहुत बढ़ी है न तो आब अपन फॉर्मूला बना लेते हैं तीनों के लिए अब हम क्या करते हैं तीनों प्रकार की जो एक अग कोश्टी काए है उनके लिए अच्छा पी ई होगे पी एफ पी एफ होगे पी एफ क्या होगा संकुलन दक्ष्टा पी एफ इंटू हंडर्ड पी एफ इंटू हंडर्ड यानि इसको पस मल्टिप्लाइ करना है सो से कि आई होप यहां तक समझा रहा अच्छे से अब अब अपन जल्दी से फॉर्मुला निकाल देते हैं फिर घनत्तों का एक फॉर्मुला और देखेंगे कूल एक पूश्टी काए कैसे निकालते हैं दीजे गया तो में वो बड़ा अच्छा टॉपिक है कि चल्ड़ ठीक है एक कोश्टी का में कणव द्वारा गेरा घया आयतन चोड़ देता हो मैं आप ज़रा देखो संकुल एंच स्पीयस इक वेंट एक कोई ट्रोंह द्वारा गेरा डाया जया आयतन इसका फॉर्मला क्या बना सकते हैं बहुत क्रूल कुल कि प्रुटैकर स्पताव जयद कर एक काई तुत नहीं कितना होता है चार बटा तीन पाइयार क्योंक्ते कहा से अर ब्लब काहता है गोला है न अ निकालन मैंने आपके सिका दिए ठीक चलो जैड निटी चार बटा थीन पायार क्यूब अपॉर एक एक क्यूब क्या है एक पोस्टिक अगा कूला आए तरह अब यह फिक्स रहें यह निक बदलेगा बस जैड की वैलू बदले इस फॉर्मूले में क्या बदलेगा क्या निव रूट बदलेगा क फोर हो आप न रूट अब ठीडिग क्लिए रया का निहीं ठीक है इस फॉर्मूली को अपन अप्लाई करते हैं लेकिंड उस्से पहले एक चीज कर लेता हैं क्या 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 बदलेख हैं अब के आप क्या करते हैं एक क्यूब माना हो तो और घॉकर a3 की वेलु निकाल देते हैं पहली a3 किवेलु निकाल लेता है तीन हो परकार की एक आपो चुट क्रोव से के लिए निकाल लेते हैं भी चीजिए के लिए सब्सक्रूकी एक ल्प एकवरल तो supreme होना फ्रिव का क्योगा वाध्य तो एक लिए यह कोश्ट को जोगा कुलायतन कितना होगा तो 8R Q option में हो तो उसको टेक कर देना ठीक है BCC में क्या होगा A equal to बताओ 4R upon root 3 बताया था बताया था तो A Q क्या हो जाएगा भई 4R upon root 3 का whole cube हो जाएगा clear है तो A Q क्या हो जाएगा हमारा 4 into 4 into 4 64R cube upon root 3 into root 3 into root 3 यह हो जाएगा 4 का cube 64R का cube upon root 3 root 3 into root 3 क्या होता है root 9 यह तो 3 हो जाएगा तो A Q क्या हो जाएगा 64R cube upon 3 root 3 clear है clear है clear है अच्छ ठीक है और FCC क्या होगा A equal to 4R upon root 2 तो A Q क्या हो जाएगा 4R upon root 2 का whole cube तो A Q क्या हो जाएगा 64R cube upon यह हो जाएगा 2 root 2 root 2 को तीन बार लिख लेना root 2 into root 2 root 4 into और तीसरा root 2 बच गया ठीक है तो यह हो जाएगा clear हो यह कहारी तो अब क्या करना है यह कूल आए तना जाए SCC निसराल जानी एक कोश्ट क्या कूल आए तन यह आजए BCC यह आजए अवलेबल आए तन और FCC के लिए यह आजए ठीक है अब पैकिंग फ्रेक्शन पैकिंग फ्रेक्शन तीनों प्रकार की एक कोश्ट जाओं के लिए calculate कर लेते हैं बहुत सिंपल पैकिंग फ्रेक्शन एंड पैकिंग एफिशिंस तीनों चीज़ calculate कर लेते हैं सबसे पहले बताओ SCC जैड की वैलू एक दो बस एक बाकि एक क्यूब की वैलू हमें पता ही है तो पैकिंग फ्रेक्शन निकाल लो पहले जैड की वैलू एक इंटू चार बटा तीन पाइ आर क्यूब अपॉन एक युब कितना 8 आर क्यूब और क्यूब से आर्क्यूब चैनसे हो ज़ये ती खी और यह जाए गवरा दो बार तो पैजिंग फ्रेक्शन क्या आगां मार का यह यह आ जाए बाए थूद तीन बचसे जाए यह पर दो यहां पर है सब्सक्सामिस तो दो पीड़ू सकता है ? इसको रटके चले चाते हैं ,सको सौल कर वा सकते हैं और प्हेयरा ऑपफ पाभी ये खीड एचाते है पाई पाई क्या होता है 3.14 upon 6 तो यह आप कर लो 0.52 और पैकिंग एफिशेंसी कितनी आईजी जरा बताओ यह आईजी 52 पैकिंग फ्रेक्शन को 100 से मल्टिप्लाई कर तो पैकिंग एफिशेंसी आदो अधर संक्यूलन डक्ष ताज है ठीक है चलो सर यह तो समझ में आजी कहा यह ख्या थीडल तो युक्या है यह भरा हुआ और फिह कि यह बहा हुआ अ एक बार कंप्फिटेशन में ऐसा और कुछ लिया था एससे में रिक्तिस्थान बताओ कितना है पेकिंग इफीशन सी निलिक्तिस्थान पूछ लिया परसंटेज में डॉत बहुत आलिस परसंट भरा हुआ इस पान कुछ निइए प्सेंट ब्ट बहुत तो का 52 इसा बहा हो ठ हो जाएगी क्लियर है पहले एफसी सी नहीं बी सीसी की बात कर ले जैड की वैलू 2 हो जाएगी विद्धा होईगा इसमें ज्यादा पैकिंग फ्रेक्शन आएगा बटा कुल आयतन कितना है एक उसकी कोश्टी का था, 64 R¥3 रूट 3, क्लियर है, ठीक है, तो पैकिंग फ्रेक्शन क्या बनेगा, जरा चेक कर लो, देखो, यहांसे R¥3 से R¥3 कैंसल हो जाएगा, 3 से 3 कैंसल हो जाएगा, ठीक है, और 4, 16 बार, 8, ठीक है, तो पैकिंग फ्रेक दो यहां से चला जए, 4 यहां से चला जए, पाई उपड़ है, इंटू, रूट 3 उपड़ है, रूट 3 थोड़ी कटा है, रूट 3 उपड़ है, पाई उपड़ है, अपन, R¥3 सा R¥4, 16, 8, यहन्या, 8 नीचे, ठीक, पाई इंटू, रूट 3 बाइ 8, यह तो यह हो जाएग कर लो तो पैकिंग फ्रेक्शन हमारे क्या है जा पाई की वैलू है 3.14 इंटू रूट 3 की वैलू कितनी होती ही 1.732 अपोन 8 इसको मुल्टिप्लाइ कर लो डिवाइड कर लो पैकिंग फ्रेक्शन है जा 0.68 जा पैकिंग एफिशेंसी कितनी है जी 68% और रिक्तिस्तान कितना ह 32% ठीक है नोट कर लो चलो अब अपन डिस्केस करेंगे नेच्ट बी सीसी के बाद है हमारा लाश्ट एप सीसी चलो एफ सीसी में क्या होगा तीसरा है हमारा एफ सी सी जैड की वेलू क्या है बच्चा बताओ 4 है एफ सी सी जैड की वेलू 4 है ठीक है पैकिंग फ्रेक्शन क्या बनेगा जरब चेक करो जैड की वेलू 4 इंटू 4 बटाओ 3 पाई आर क्यूब और एक ट्यूब की वेलू कितनी है 64 आर क्यूब 2 रूट 2 तो अपने इसको ऐसे लिख देते हैं उल्टा 2 रूट 2 अपॉन 64 आर क्यूब समझे ने उल्टा करके मिल्टिप्लाइ कर दिया आर क्यूब से आर क्यूब कैंसल है ठीक है और यह हमारा चार चुक 16 ठीक है तो यह यहां से 4 आ जाएगा यहां से 2 आ जाएगा ठीक तो पैटिंग फ्रेक्शन के बचेगा हमारा देखो पाई रूट 2 बाई 6 पाई रूट 2 बाई 6 यह बचेगा और यहां से बचेगा पाई रूट 3 बाई 8 चीक है चलो आप क्या इसकी वैलूज रखेंगे तो वैलूज रखो तो 3.14 इंटू रूट 2 के वैलू 1.414 अपॉन 6 तो पैकिंग फ्रेक्शन आ जाएगा मारा 0.74 और पैकिंग एफिशेंसी कितनी आ जाएगी सबसे ज़्यादा 4 परसेंट यह चार करने तो जादा स्थान गेरेंगे ठीक है अच्छा अब यहां पर बात आती है अब यहां पर बात आती है रिक्तिस्तान की तो रिक्तिस्तान क्या होगा ज़रा चेक कर लो 26 परसे तो आई होप यह वीडियो लेक्शन आपको अच्छे समझ में आया हो चलो के लिए रहें अच्छे यहां तक हो जह संख्यूलन दश्चतती उन्हों अपनको समझ में आगे अच्छे से अब अपन बात करते हैं क्या हमारा नेक्स्ट पॉइंट और नेक्स्ट पॉइंट अमारे क्या है कि किसी एकक कोश्टिका का घनत्व कैसे कैलकुलेट करते ह ठीक है? और फिर एक فार्मूला और है कि एकक कोश्टिकाओं की संख्या कैसे निकालते है एकक कोश्टिकाओं की संख्या हमें कुछ आयतन दे दिया गया कि सहाँ आपके पास हम इस Doين successful तोस है इसका इतना आयतन आपको दिया हुआ है कि इस प्रकार की यह कुष्टी का है वाला सॉलिड है BCC एक सी जो भोल देंगे अब आप बताओ इतने आटन में कितनी एक पुष्टी का होगी पांच एमैले मालों यह 5 Center की वह किसी ठोस का आयतन तो आप पताओ उस ठोस में कितनी एक कुष्टी का है होगी बहुत इंट्रेस अब अपन बात करते हैं हमारे नेक्स्ट टॉपिक की और वो है कि सब एक कोष्टी का का घनत्व कैसे कैलकुलेट किया जा सकते हैं तो लगा लेते हैं अब एक कोष्टी का का घनत्व या डैंसिटी अब हमें एक कोष्टी का का घनत्व नेकालना तो एक कोष्टी का का द्रव्यमान रख दो अपन एक कोष्टी का का आएतन रख ठीक है तो यहां फोर्मुला बन जाए हमारा एक कोश्टिका का द्रव्यमान, अपन एक कोश्टिका का आयत, आरी कहानी कलियर, एक कोश्टिका का आयत, यह हो जाएगा हमारा घरत्व निकालने का सूत्र, ठीक है वई, चलो तो एक कोश्टिका का द्रव्यमान कैसे निकालेंगे, द्रव्यमान कैसे निकालेंगे, एक बात बताओ द्रव्यमान कैसे निकलेगा एक कोष्ट इका में कितने कर्ण है इंटू एक कर्ण कर्ण होते हैं एक कर्ण कोष्ट इसको मल्टिप्लाइए कर एक कर्ण का द्रव्यमान एक कोष्टिका का आयत है एक कोष्टिका आयत में कितना होता है एक यूब होता है ठीक है और यह हो जाएगा हमारा घहनतियों का फॉर्म अब कहानी यह अती है यह मैं यह देंग सिपिक प्स्षाउला ऐसे टूइस स्मॉलम एप और लूट्व अब एक कन का या एक परमाणू का द्रव्यमान क्या होगा जो एक कोष्ट का कोने पर फला के केंदर पर या काय केंदर पर रखा हूँ है लो उस कन का द्रव्यमान उसकी बात करें तो एक कन का द्रव्यमान क्या होता यह कैसे निकालेंगे तो सिधी से बात है एक मोल कनू का द ड्रविमान मतलब N A एक माल में कितने कनों होते है I wanna ड्र norms नंबर की और वह सिर्वोग्ञ्ण और के निक्यालते मरभा दर्विमान यादारा कुछ कि यादारा कुछ 모ar द्रव्यमान ऊको निकाल ना था है तो इसे अनू भाता है ज्राम अनू भार या ग्राम परंभार कहा जपा जाता है ये क्या चीज है एड़ाम परंदपर सब्सक्राण कब यूज लेंगे जब कर सबस् focuses कर. एगे अब यत यहां ज्यादर तर आपको परंदवार मिलेंगे क्यों जैसे मालो ड्रट की बात करे ज्यादर तर हो जिन्क ठोस है ठीक नहीं? कॉपर ठोस है तो इनके आप ग्राम पर मानूं बार रखोगे एक मोल प्रॉपर परमानों के द्रवमान एक मोल जिंग परमानों के द्रवमान तो यह मोलर द्रवमान एक राम परमानों भार है ग्राम अनू भार ठीक है यह तो एक कन के द्रवमान निकालने है अपनों एक कन का द्रवमान क्या होगा इसमॉल एम बई दस कनो का द्रवमान कुछ आ रहा तो एक कन का कैसे आता है दस कनो का द्रवमान बटा दस एक कन का जाता है इतने कनो का द्रवमान एम आ रहा है तो एक कन का द्रवमान क्या है जब बताओ इतने कनो का द्रवमान एने कनो का द्र आपको बोलता है सब कोपरा, Imperium Molar द्रवमान 63.5 एएसा बोलती है जिसे लिए तो कोपर की 63.5 ग्राम पर मोल इतने जो दो दो गुन है दसकी पावर थेज़ इतने कर दो पूंट पाँच ग्राम पर मोल साधे तरे सट ग्राम का एक न थोड़ी होगा थीक है तो एक न की द्रव मान क्या होगा इस इसमें डिवाइड करना पड़ेगा इस नंबर तब एक न के द्रव माना एक कौपर का द ब्रव मान यह ग्राम पर मानू बार अपन ए न तो डेंसिटी का एक और फॉर्मॉला इस इक्वेशन वन जैड इन्टू क्यापिटल एम अपन एक्यूब एने क्लियर हुआ हुआ एम अपन एक्यूब मैने एने कहा से लिखा है एक कन का द्रव मान लिखते हैं तो यह वह व क्लियर अच्छा अब एक बात बताओ हमें गहनत्व भी मिल गया अब हम क्या यह कैलकुलेट कर सकते हैं क्या एक चीज बताओ अगर मान लो आपको यहां पर गहनत्व दे दिया गया दिया है डी दिया है मोलर द्रविमान भी दिया है अगर आँ अने तो देने की जर्रत ही निया सब बच्चों को पता है इसकी वैलु तो कंस्टेंट होती है ठीक है एक कोर की लंबाई यह आपको दी हुई है को क्यों कि लंबाई दी है तो आप यहां से क्या निकाल सकते हैं जञेग की वेलू निकाल सकते हैं ज़िएस चीछ बता रहूं मैं जहनत प। आपको दे रखा है जय fazer तो जीतना मोलर द्रवमान कोर के लंबाई इतनी तो बता वो एक प्रेड़ की प्रकरति यह प्रकरति मितलब वो वह फ्रकरति ना वह जो गी duty यह वह यह वह ससी तो तो कैसे पता से लेगा अगर इसकी वैलू एक आ जाती है तो SCC, दो आ जाती है तो BCC, चार आ जाती है, अब राउंड ओफ में 3.9 आ रही है तो 4 ही में समझ लेना, आपका फाइनल आंसर 3.9 आ रहा है तो 4 ही के बराबर है, 4 के एक वाल है, तो इस तरीके की चीजे अपन को कर नहीं आनी चाहिए, ठीक है, अच्छा, एक चीज और वो घुमा सकता है, आपको बोल देता है BCC, तो मतल़ जैड की वैलू देदी, फिर देंसिटी पूस सकता है, एक चीज और A की कोर की लंबाई ना देखे, क्यों कुछ और दे सकता है, आपको परमानो की तरिज्जा दे सकता है, SCC के लिए परमानो की तरिज्जा दे दी, आर 404 पिको मिटर, तो A की वैलू क्या होगे, 2R, SCC के लिए A की वैलू 2R होती है, A और R की रिलेशन यूज कर ले, क्लिए है नहीं, अच्छा, BCC की वैलू, BCC के लिए A की वैलू क्या होती है, 4R अपोन रूट थी, मोलर दर्वेमान इतना है, FCC है तो Z की वैलू 4 हो गई, ठीक है, लेकिन कोर की लंबा ही नहीं थी, आप पूछ रहा हूँ, गहनत तो कितना होगा, क्या पूछ रहा हूँ, गहनत तो कितना होगा, तो बताओ कैसे निकालो, तो आप क्या करना, FCC A की वैलू निकाल लेना, R दिया हूँ, इसको अलएक से solve करके, फिर यहां रखना है, ऐसे मत करना, इसको क्यूब बहुत लंबा हो जाएगा, पहले एक ही वैलू इस फॉर्मुले से solve कर लेना, जो आए उसको यहां पिर उसका क्यूब लेना, तो ज़्याद अच्छे से आपके समझ में आगा, ठीक है उसके बाद सारे calculate करेके density आप निकाल से, क्लियर है या निया, तो इस तरह से कुछ-कुछ मैंना आपको तरीके बता दिया, क्यों numerical से कैसे कैसे बना सकता, आप कर सकते हो आराम से, ठीक है, अब एक बड़ा अच्छा concept आता है, एक कोस्टिकाओं की संख्या निकालने का concept, ए एक कोस्टिकाओं की संख्या कैसे अपन calculate कर सकते है, जरा check को, एक को कोस्टिकाओं की संख्या, एक को कोस्टिकाओं की संख्या, ठीक है, यह calculate होती है आयतन से, आयतन वाले concept से calculate होती है, ठीक है, कैसे calculate होगी, माल लो, एक कोश्टिका का आयतन आपको नहीं दिया हूँ ठीक है आपको एक कोश्टिका का आयतन नहीं दिया हूँ कुल आयतन दिया हूँ अच्ना है तो ला एक्ष्ट्यस के अट एक्ष्ट्ट में दिया गाल ऑक लोंद्स एक्ष्ट्राइब था रॉक्ष्ट्ट्ट्रहत freaked आईक्ष्ट्राइब प्ने कटने जीटनी जल्डीक्र अमाण लिए पने एक्ष्ट्राइब क्ूल आयतन वोगा क्ूल आयतन में एक सãy करस्टिका आयतन नो कुल होगा थे एक से करस्टिका क्वूल आय तन यह वी माल ले कितना माल लेते हैं वी माल ले ठीक है तो एक-एक कोष्ठी का कुल आयतन कितना हो ना बताओ एक-एक कोष्ठी का हो सोरी कोष्ठी का कुल आयतन एक-एक कोष्ठी का कुल आयतन कितना हो एक-एक कोष्ठी का वी अपॉन एक्स अरे एक्स पांच एकक कोश्टिकाओं का आयतन दस आ रहा है पांच को तो एकक कितना आयगा दस बटा पांच दो आयगा तो एक्स एकक कोश्टिकाओं का कूल आयतन वी आ रहा है कर विरफ पांश सेंटीमेटर कुप करोड़े वंक को घंड कुछा रहा होगा तो एक एक पहे कोष्टिका आहतन क्या होगा जितना आहतन आपन उसमें एक पह कोस्टिकाओं है वीडेस वीडेस माल लेते हैं यह में पता नहीं है ठीक है तो एक एक कोष्ठी काओं की संख्या कैसे निकली एक कैसे निकलेगा तो यह फॉर्मूला मुझे समझाना ता है कि एक कोष्ठीका की संख्या बराबर एक कोष्ठीका उनका कूल आयतन अपन एक कोष्ठीका का आयतन समझ में नहीं है अच्छा अब यह तो दिया हुआ है कूल आयतन आपको दिया हुआ है तो उसको यहां रख सलभांगे और एक एक रोस्टीका का आयतन कैसे निकलेघा एक इस इस कर जाए ना तो एक अक तो प्यपड़ेगा के रहें एक रूटे में आइस में प्रकार नधा के नद्न रॉट्व-क्ष फॉस्बार्शता एक जा टी निहीं सकता है लेकिन उसका फॉर्मूला तो पता है ना एक एक कोष्टिका का आयतना कितना होता है एक क्यूब होता है कि नहीं होता है तो एक क्यूब को सॉल्व करके उना आप निकाल लेना कितना है एक एक कोष्टिका का आयतना आप निकाल लेना हाज से कहाद वर सब्सक्राइब होगे कि फ्यूल योग दो जनत भी आपको दे दिया जोंड़ते है नहीं किसा ऑप एक उप क्या यह एक एक पुर्ष्ट का नहीं में यह कोष्टिका का नहीं are सारी चीज़ रखें यहां रखो कुल आयतन दिया हुआ यहां रखो एक्सक्वेल हो आज ऐसे कुस्टिन कहीं बार पूछे गए हैं ठीक है तो आई होप यह वाला फॉर्मुला अपने गेन किया होगा अच्छे से समझ में आया होगा चलो इसको नोट कर लो नोट कर लिया है अपनी एकक कोश्टिकाओं की संख्या निकालने का फॉर्मुला है कुल आयतन अपन एक कोश्टिकाओं के लिए उसके बाद हमने देखा कि घनत्यों का क्या फॉर्मुला होता है उसके बाद हमने देखा एकक कोश्टिकाओं की संख्या अपन कैसे कैल्कुलियर करते हैं अब अपन नेक्स्ट वीडियो लेक्ट्टर में इससे रिलेटर कुश निमेरिकल्स लेंगे और उसके बाद हमने स्टार्ट करेंगे नया टॉपिक और वह हमारा निविड संख्यू यह देखते ही है आई होगा थे वीडियो लेक्ट्रां प्या समझ में आया होगा थेंक्यू वेरी मच्च